हेलो फ्रेंट्स वोकिन बेग नातर वीडियो दिसी जन्वाट से गनिवरेजिंग कमिन सेर्विस अनुटेटू चैनल तो फ्रेंट्स आज इस वीडियो में बात करने वाले है ब्येस फोर गारी में जो 4948 4948 जो फॉलकोड आता है पार्फॉर्मेंट्स बाया सेलेक्शन स्वि UK चल रहा है और कभी कभी ऐसे होता है जो आल वाटम और लाल बटन जो है लजुक्त क्रेंदध मर्ण करता है तो इसमें जो जर्डा वागा मीमा जो होता है और रोन जो क goodness का तो फिरस इसमे जो लाइब और हैमी मोद स्विच काम नहीं करता है तब यह फो नैट, पूरइट, फो अगुट एक्तिव, इनक्तिव में काउंट होता है तो फिरस इसमें जो वार भी प्रोब्लेम होता है जो इसका वाय इधक कॉंड्रोलर जो है, आपको पता है तो फ्रेंस इसमें जो एफी कंट्रोलर का वाइडिंग जो है एफी कंट्रोलर से वाइरिंग से यह लाइट मोड एफी मोड स्विच तेक कनेक्शन रहता है है तो फ्रेंस यह जो एफी कंट्रोलर कंट्रोलर खराब हो हने के मज़ोग है विजए फोठ्ण में अक्ट्रूलर और फाल कोड इन इन इक्ट्रो किमिंद अथा है तो फ्रेंस यह जो प्राब्ल्म आता है तो तब डाइवर बोलता है जो इसमें काम नहीं कर रहा है लाइट मोड एंड हेवी मोड सुछ से काम नहीं कर रहा है तो फ्रेंट्स इस काड़ी में देखेंगे जो क्या पॉल्ब्म हो सकते हैं और complete solution इस वीडियो में बताएंगे तो और भी यह 4948 जो इनक्र wannita यह जो 241 वीयुट स्वीट शेंचर के साथ भी यह 4948 एक्टिस में नक्रिकन काॉंट तो फ्रेंट्स यह जो फोर्वान विल्बेस्ट वेगल स्पीड शेल्स नहीं कर वारे है तो यह उसके साथ फोर्णाइट फोर्ड फोर्ड फोल्पोड इनक्टिव में ज्यादा वार काउंट देखने मिलता है तो फ्रेंट्स आज इस फीडियो में देखेंगे और इसका जो अच्छे से बताएंगे और वीडियो को फ्रेंट्स लास्ट देखते रहे और वीडियो को अच्छे लाइक कर देना ओके सो देखते हैं वह इस जो गारी में लैप्टॉप करनेट किया तो अब देख सकते हो इसमें इनक्टिव फोलकोड जो है दो सो चाउंटिस इंजिन क् अब देख सकते हो लाइट मोड जो है लाइट हरावत्ती चलके रहे गया है और हेवी मोड में कोई लाइट ही नहीं आ रहा है तो फ्रेंट्स यह रेड लाइट आएगा तो नहीं आ रहा है तो फ्रेंट्स इसका जो हरावत्ती में साथ इसका कनेक्शन है और यह हेवी मोड का कनेक्शन को ही कट गया तो फ्रेंट्स आप देखते हैं तो इसका जो वाइरिंग है दोनों जो यह जो आप देख सेकते हो इसमें जो है भी मोड स्वीच था इसका इगनिशन सप्लाई का वायर कड़ गया है और जो ग्राउंड रहता है और यह जो रेट पर लाल कलर का ब्लैक पर रेट कलर का वायर रहता है वह सिगनल है तो फ्रेंट्स यह सब जो वायर है यह सब यह यह फी कांट्रोलर से होके आता है और लाइट मोड स्वीच जो है लाइट मोड स्वीच में भी सेम एसा ही जो है 24 बोल सप्लाई दो पिन में 24 बोल सप्लाई दो में ग्राउंड और यह जो सिगनल रहता है तो यह जो सिगनल वाय जलता है switch में तो फ्रेंस ये आप voltage चेक कर रहे थे ढ़न कर रहे थे तो इसमें light mole में सुक्ष में वन्bang शाहिँ मिल रहा था और 371 arrival switch कैंदा है जो होग में आप नने जो है सुछ जो इसका स्विच के वायर कनेक्शन कर दिया फिर भी एक 4948 फॉलकोड एक्टिव में था तो फ्रेंस इसमें वार भी सामने देखना पड़ेगा जो इसमें क्या प्रॉब्लम है तो फ्रेंस दोनों जो स्विच का वोल्टेज सही हो गया जो 24 वोल्ट सप्लाई और इसके बात जो है यह पी कांट्रोलर की जो है यह पी कांट्रोलर का वायरिंग दे शे जो एक है जो इसमें जो आप देख सकते हो यह खड़ाब हो गया है क्योंकि इसके अंदर पानी चला गया है और इसके कारण जुए यह 4948 फॉल कोड भी एक्टिव हो रहा है तो इसके बदले में हमें नया जो एफी कंट्रॉलर डाला है तो इसके बाद आप इसका जो वायर जो है वायर सारा का सारा यहां से स्वीच तेक जो है कंडिडिटी मिला यह था जैसे हरा पे सफित कलर का है और लाल ब्लैक पे रेट क कंट्रोलर में जो वोल्टेज रहता है फाइप वोल्ट सप्लाइ रहता है वह भी चेक कर लेना है वाई 24 वोल्ट तो यह जो अब यह फॉल कोड इनक्टिव हो गया है हम क्लियर कर दे रहे है और फिर वीडियो को कैसला कॉमेंड में जरू बताना और अच्छे लाइए तो दो लाइक कर दी नवेक्ट सोट थैंस पर